Hi everyone, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। ये है आपका एडवांस जावास्क्रिप्ट की सीरीज गाइस। इसके अंदर है ये पार्ट नंबर तीन। पार्ट नंबर तीन के अंदर हम देखेंगे आपका जावास्क्रिप्ट template string को। ये ई एस सिक्स का फीचर है गाइस, ध्यान रखिएगा। आज इसी के बारे में हम पढ़ेंगे। और जैसे कि गाइस मैंने आपको हर एक वीडियो में बताया, ये एडवांस जावास्क्रिप्ट की ट्यूटोरियल की सीरीज चल रही है। अगर आपकी कोई भी वीडियो मिस हो जाती है तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां जाके आप वीडियो देख भी सकते हैं। एंड आपको मेरे किसी भी वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट होता है तो कमेंट करके अपने डाउट को पूछ भी सकते हैं। एंड सारे के सारे सोशल मीडिया के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जाएं एंड फॉलो कर लें गाइस। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं टेम्पलेट के बारे में। template string और टेम्पलेट लिटरल इसको बोलते हैं, क्योंकि आपने दोनों नाम ही सुनने को मिलेंगे, ध्यान रखिएगा, सेम मीनिंग है दोनों का। तो इंट्रोडक्शन मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। Template literal are literals delimited with backticks. अब बैकट्रिक्स है क्या? यहां पे मैंने साइन रखा हुआ है, ये आपका ये होता है आपका कीबोर्ड में जब कभी भी आपने देखा होगा वन टू थ्री का जो नंबर होता है टॉप में आपका, उससे सबसे पहला बटन जो है उस पर साइन ये मिलेगा आपको। Okay, characters allowing for multi line string, single interpolation with embedded expression and special concatenate called it tagged template. Okay, तो ये जो जितनी मीनिंग्स है वो है आपकी मल्टी लाइन। जैसे कि आपका आपने देखा होगा इससे पिछले वाली जो मैंने बेसिक सीरीज करवाई थी उसके अंदर मैंने कॉन्केटेनेट करके आपको एक फीचर बताया था कि जब कभी भी हमें क्या होता है कि एक लंबा पैराग्राफ है और उसके अंदर कुछ चीजें डायनेमिक हमें करनी है तो कैसे करते हैं हम। किसी भी चीज को जोड़ने के लिए हमारे पास में कॉन्केटेनेट का एक ऑप्शन होता है, बट उसके अंदर हमारे पास में अगर वो छोटा है तो इनफ रहेगा, अदरवाइज अगर हमें बहुत ज्यादा डायनेमिक करना है तब जाके हमें चीजें वहां पे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती थी। तो उसका ही ये सॉल्यूशन है। That's why ये ई एस सिक्स के अंदर आई ये फीचर, और इस फीचर को यूज करने के बाद बहुत सारी चीजें इजी हो गई हैं। वो कैसे हुई हैं वो तो प्रैक्टिकल करके देखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे template literals are sometimes informally called template strings because they are used most commonly for string interpolation to create string by doing substitution of placeholders. However, a tagged template literal may not result in a string. It can be used with a custom tag function to perform whatever operations you want on the different parts of the template literal. ठीक है, तो जो चीज मैंने आपको बताया कि इसका नाम स्ट्रिंग भी बोला जाता है क्योंकि ये प्लेस होल्डर का आपका रिप्लेसमेंट था। अगर आपको कोई भी चीज स्ट्रिंग से रिलेटेड बनानी है या function भी कॉल करवाना है आपको तो वो भी पॉसिबल है इसके अंदर। कैसे देखेंगे अभी। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट मल्टी लाइन। अगर जब मैं इसको बात करूं पहले की पहले ही कैसे होता था, तो सपोज मैंने एक वेरिएबल ले लिया वेर में, ठीक है, एक स्ट्रिंग है मेरे पास में, फिर सेकंड वेरिएबल ले लिया मैंने, उसमें भी स्ट्रिंग है मेरे पास में। अब मेरे को इन दोनों को आपस में कंबाइन करना है तो फिर हम क्या करते थे, तो इसको भी मैंने एक वेरिएबल में स्टोर करवाया। आप देखेंगे यहाँ पे मैंने पहले सबसे पहले कोट्स लगवाए, डबल कोट्स, then plus का साइन लगाया जो कि कॉन्केटेनेट का साइन है यहाँ पे जावास्क्रिप्ट के अंदर, then variable का नाम रखा a, then plus again and b।
तो ये मेथड था आपका बिफोर, कि जब पहले ये चीज चलती थी। बट यही बात करें ई एस सिक्स में जब template string करके आया उसके बाद ये चीजें कैसी दिखती हैं, तो देखिए सेम जब आपके पास में ये तीनों चीज अवेलेबल है तो देखेंगे आपकी जो तीसरे नंबर का वेरिएबल है वहां पे मैंने एक रेड कलर का साइन यूज कर रखा है। ये है आपका टेम्पलेट लिटरल। ओके, इसका साइन ही यही है। इस साइन को जैसे ही आप यूज करेंगे तो इसके अंदर जब कभी भी आपको कोई function हो या वेरिएबल हो, किसी भी चीज को कॉल करवाना होगा तो आपको सबसे पहले यहां पे डॉलर, डॉलर के बाद में आपको curly braces and curly braces के अंदर आपको यहां पे अपने वेरिएबल का नाम देना होगा और यहीं पे आप function को भी कॉल करवा सकते हैं सेम फॉर्मेट में। अब कैसे, देखिए अब जो ये साइन है इसको सबसे पहले बोला जाता है बैकट्रिक, ध्यान रखिएगा। और ये कीबोर्ड के किस हिस्से में होता है उसकी मैंने यहाँ पे इमेज लगा रखी है, इसको सही से देखिए। जो मैंने अभी आपको वन टू थ्री का नंबर मैंने बताया था उसमें पहले नंबर पे आपको ये मिलता है। ओके, इसमें कोई शिफ्ट या कंट्रोल की जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्टली आप इसे प्रेस करेंगे तो ये आपका आ जाएगा। तो इसमें बेनिफिट क्या है? बेनिफिट ये है गाइस कि इससे पहले वाले में जब मैंने आपको दिखाया था तो वहां पे हमें डबल कोट्स, सिंगल कोट्स, ये सारी ये सारी चीजें एंड then concatenate के लिए प्लस का साइन यूज करना पड़ रहा था। तो ये सारी चीजें रिमेंबर रखनी पड़ती थी हमें। जैसे ही हम बैकट्रिक को यूज करेंगे गाइस, तो बैकट्रिक को यूज करने के बाद में हमें सिंगल कोट्स, डबल कोट्स, इन सब की टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। डायरेक्टली हम इसके अंदर किसी भी वेरिएबल को यहाँ पे प्रिंट करवा सकते हैं डॉलर के साइन के साथ में, कर्ली ब्रेसेस, एंड then अगर हम चाहें तो कोट्स को भी, सिंगल कोट्स को भी यहाँ पे रख सकते हैं। एंड एक चीज और कि जितने भी हम स्पेस देना चाहें एंटर मार के, वो भी हम यहाँ पे पॉसिबल है इसके अंदर। ओके, तो ये है आपका template string, जिसको आप जानते हैं कि टेम्पलेट लिटरल भी बोलते हैं। अब देखिए इसके बारे में कौन कौन से ब्राउजर्स इसको सपोर्ट करते हैं और कितने। तो यहाँ पे मैंने एक इमेज लगाई है, यहाँ पे इसको देखिए क्रोम में आपको कितने नंबर पे मिलती हैं चीजें, एज में, फायरफॉक्स में, ओपरा में, सफारी में और फोन्स में भी कौन कौन सी चीजें पे कहां कहां पे इसकी यूजेस हैं, it means की सपोर्ट मिलता है हमें। ठीक है, तो ये हो गई बात आपकी थ्योरी की। अब यही सारी चीजें करते हैं प्रैक्टिकल और समझते हैं कि ये काम कैसे करता है। तो चलते हैं यहाँ पे अपने एडिटर पे और इसे प्रैक्टिकल करके देखते हैं गाइस। सो गाइस, एडिटर पे आने के बाद सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक फाइल बना रखी है part three template string dot H T M L, same folder होने वाला है जिसके अंदर पूरा कोर्स कवर करेंगे हम। और यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से दिखेगी ये फाइल एंड यहाँ पे इसका आउटपुट और यहाँ पे कंसोल मैंने ओपन कर रखा है। कंसोल कैसे ओपन करते हैं, इंस्पेक्ट आप क्लिक करेंगे आपका कंसोल आ जाएगा, चूज करेंगे आप, that's it. अब देखिए सबसे पहले मैं आपको बिफोर, जब ये नॉर्मल होता था कॉन्केनेट के अंदर, अगर मैं यहाँ पे लिख भी दूं कमेंट करके, ठीक है, जिससे कि आपको समझ में आए, ये देखिए एग्जांपल कर देता हूं मैं। अब सपोज मैंने आपको प्रीवियस में लेट एंड कॉस्ट पढ़ाया था, उसी के थ्रू हम देंगे अब चीजें, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूं और मानिए ए रखा मैंने, ए के अंदर मैं कर देता हूं आपका CODE4EDUCATION.
ठीक है। ये मेरा वेरिएबल हो गया एक। इस वेरिएबल को मेरे को प्रिंट करवाना है तो मैं यहाँ पे लॉग करवा लूंगा, और यहाँ पे मैं इसको किस तरीके से करवाऊंगा, देखिए अगर मेरे को नॉर्मल करवाना होता तो मैं लिखता हेलो कोट्स के अंदर, स्पेस देता, कॉन्केट करता एंड then अपने वेरिएबल को यहाँ पे प्रिंट करवाता। इसके बाद मैं करूंगा सेव, एंड सेव करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए, ये देखिए आपको यहाँ पे विजिबल हो रहा है CODE4EDUCATION आपका आ गया है। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि स्पेस भी नहीं है इसके बीच में। अब स्पेस देना था तो फिर मेरे को कॉन्केट करना पड़ता, प्लस का साइन देता, मैं यहाँ पे स्पेस देता, सेव करता, then यहाँ पे आपको यही चीज देखने को मिलती। तो ये है आपका पहले जो ई एस फाइव बोल सकते हैं आप, जिसके अंदर ये फीचर अवेलेबल था, कॉन्केट करने पे हमें चीजें मिलती है। ये वहां के लिए अच्छा है जहां पे आपको स्मॉल चीजें हैं और आपको पता है कि आप कंट्रोल कर पाएंगे। बट बात करते हैं ई एस सिक्स के फीचर के बारे में कि ये कैसे काम करता है। अब देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे इस चीज को दिया, अगर मेरे को बैकट्रिक यूज करना चाहिए तो कैसे करूंगा मैं, तो मैं क्या करूंगा, इसको कर दूंगा कमेंट, ठीक है। मैं यहाँ पे इसको कर लूंगा कॉपी, कॉपी करने के बाद करेंगे पेस्ट, ठीक है। और मैं लिखते भी चलूंगा साथ साथ, जिससे कि कमेंट्स में आपको समझ में आ सके कि किस चीज के लिए हम कर भी रहे हैं। ओके, टेम्पलेट बैकट्रिक, ये देखिए इस चीज का function है ये। अब मैं इस चीज को कैसे यूज करना है हमें यहाँ पे, तो देखिए सबसे पहले हमें करना क्या होगा, हम पहले इस साइन को लगाएंगे। ये देखिए मैंने इस साइन को लगाया, इस साइन को लगाने के बाद में अब मेरे को single quotes double quotes इसका देखना ही नहीं है। डायरेक्टली हमें क्या करना होगा, बस मैं यहां लिखूंगा हेलो, हेलो के बाद में यहाँ पे डॉलर का sign, curly braces, curly braces में मेरा वेरिएबल का नाम, ठीक है। और मैं चाहूं तो आगे और भी जो भी टेक्स्ट रखना है वो भी रख सकता हूं। ये देखिए इतनी चीज को करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए स्पेस तक का मेरे लिए मेरे को यहाँ पे कॉन्केट करने की जरूरत नहीं पड़ी। बट इससे प्रीवियस वाले में आपने देखा था कि मेरे को स्पेस के लिए भी कॉन्केट करना पड़ रहा था। बट जैसे ही मैंने यहाँ पे आपका यूज करा बैकट्रिक को, तो बैकट्रिक के अंदर आप देखेंगे हेलो CODE4EDUCATION और आगे का टेक्स्ट, सबके बीच में यहाँ पे आपको स्पेस दिख रहा होगा बराबर का, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज और दिखाता हूं मैं आपको, ठीक है। अगर यही चीज मेरे को मानिए मेरे को स्ट्रिंग में चाहिए होती तो मैं क्या करता, मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर लेता, ठीक है, इसको मैं हटाता। ये देखिए मानिए मेरे पास में ये सारी चीजें मेरे को डायरेक्ट कंसोल में नहीं रखनी है, मेरे को एक वेरिएबल में स्टोर है मेरे पास में पहले से। तब इस चीज को कैसे हम करेंगे, तो देखिए कुछ नहीं करना, आपका वेरिएबल जैसे प्रिंट होता है वैसे प्रिंट होगा। मानिए मैंने एंटर मार दिया इसके अंदर, ये देखिए, ठीक है। अभी आप देखेंगे कि डबल कोट्स के अंदर जैसे ही आप एंटर मारते हैं तो एरर दिखा रहा है, और ये एरर ना आपका वी एस कोड का ये फीचर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब मेरे को इस चीज के अंदर क्या इस साइन को चेंज करना होगा, सबसे पहले बैकट्रिक को लगाएंगे हम। ये देखिए बैकट्रिक को लगाया और मैं यहाँ पे स्पेस देखिए अलग तरीके से देता हूँ, थोड़ा सा इनको थोड़ा और आगे करता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे इतना स्पेस दिया हेलो के आगे, CODE4EDUCATION के आगे एंड यूट्यूब चैनल के आगे। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ करता हूँ सेव। जैसे ही मैं करूंगा सेव, सेव करने के बाद आप स्पेस देखेंगे तो देखिए स्पेस आपको कंसोल में दिख रहा है, बट जैसे ही आप इस चीज को यहां पे देखेंगे डॉक्यूमेंट डॉट राइट, ओके। इस राइट के अंदर आने के बाद में अगर मैं ए प्रिंट करवा लूं, करूं सेव, एंड सेव करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए यहां पे आपको कुछ भी नहीं पता लगेगा। जो ब्राउजर है हमारा वहां पे बिल्कुल स्पेस सेम, it means कि सेम दिख रहा है कि जैसा है ही नहीं यहाँ पे कोई स्पेस। बट इसी चीज को कंसोल में आप देखेंगे तो देखिए कंसोल में आपको चीजें दिख रही हैं कि ये स्पेस भी रखता है अपने पास में, ओके। तो यही देख रहे हैं आप कि कितना कम कोड में कितनी सारी चीजें हो गई। मल्टीपल चीजें अगर आपको करनी है तो वो भी पॉसिबल है। देखिए कैसे, सपोज देखिए मैंने अब यहां से इस चीजों को हटा देता हूं। अब आप कहेंगे कि मल्टीपल वेरिएबल्स होते हैं हमारे पास में तो कैसे काम करेंगे। मैं एक और लेट लेता, बी लेता, और बी के अंदर मैं क्या करता, यहाँ पे CODE4EDUCATION को डाल देता, ठीक है। और यूट्यूब चैनल जो है हमारा, इस वाले को, इस वाले के लिए मैं क्या करता, एक और वेरिएबल यहाँ पे सी ले लेता। ये देखिए ये हो गया। अब मैं क्या करता एक चीज कि अगर आप देखेंगे ये तीन तो हो गए मेरे पास में, अब ये तीन मेरे को यहाँ पे कैसे जोड़ेंगे, कैसे हम इसको, तो देखिए सिंपल कुछ नहीं करना, साइन लगाना होगा आपको, ठीक है। डॉलर का साइन होगा आपका, यहाँ पे ए लगा दिया मैंने, स्पेस दूंगा मैं, फिर डॉलर का साइन होगा आपका, बी होगा, ठीक है, फिर यहाँ पे होगा आपका सी। ये देखिए तीनों को मैंने कॉल करवा लिया डायरेक्टली। अगर आपके आपको डायरेक्ट कोई स्ट्रिंग नहीं लिखनी तो आप डायरेक्ट वेरिएबल भी इस तरीके से कॉल करवा सकते हैं। करेंगे सेव, एंड सेव करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए कंसोल में प्रिंट हो भी रहा है। अगर इसी चीज को अगर आप प्रिंट करवा के देखना चाहते हैं, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया था डॉक्यूमेंट राइट के अंदर भी, तो यहाँ पे आपके सामने क्या है, अब कैसे यहाँ पे करेंगे आप, तो कुछ नहीं करना, सेम जैसे मैं यहाँ पे प्रिंट करवा रहा हूं, आप करेंगे कॉपी पेस्ट, करेंगे सेव, एंड सेव करने के बाद में आपके सामने रिजल्ट यहाँ पे दिख भी रहा है कि hello code for education YouTube channel, okay. तो ये चीज आप समझ गए कि किस तरीके से नॉर्मल वे में जो ई एस फाइव के अंदर थी और जो ई एस सिक्स का जो लेटेस्ट फीचर है आपका template string, जिसे टेम्पलेट लिटरल भी कहते हैं हम, ठीक है। तो ये दोनों चीजें आप समझ में आ रही है कि किस तरीके से स्ट्रिंग्स के लिए काम करता है। अब मैं यहाँ पे एक एग्जांपल देता हूं आपको function से रिलेटेड कि function में इस चीज को कैसे यूज करेंगे आप। तो मैं क्या करता हूं, इसको कर देता हूं कमेंट, ठीक है। कमेंट करने के बाद में अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से ये काम करता है फंक्शंस में। मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूं कि जिसकी वजह से आपको याद रहे कि किस लिए हम इसको यूज कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं एक लेट लूंगा, लेट लेने के बाद में मैं फर्स्ट स्ट्रिंग वन कर देता हूं। मैं इसका एक ऐसे नाम ले लेते हैं, रैंडम सा नाम ले रहा हूं मैं। एंड यहां पे मैं करूंगा आपका welcome, ठीक है, बैक टू, ये देखिए मैंने आधा वर्ड यहां पे रख लिया, it means कि मेरे सेंटेंस का आधा वर्ड यहां पे है। सेकंड लूंगा मैं यहां पे सेकंड स्ट्रिंग टू, ठीक है। ये मैं फंक्शंस के लिए बता रहा हूं, इससे पहले मैंने अभी आपको मल्टीपल वेरिएबल्स कैसे प्रिंट होंगे वो मैंने बता दिया। कॉन्केनेट की आपको जरूरत नहीं पड़ने वाली अब, क्योंकि आने वाली सीरीज के अंदर जितनी भी चीजें मैं करवाऊंगा इन्हीं का यूज करेंगे हम भी। एंड यहां पे अगर मैं लिख लूं CODE4EDUCATION, ये देखिए ठीक है, CODE4EDUCATION हो गया। ये दो मैंने यहाँ पे चीजें रख ली, it means कि दो मेरे यहाँ पे स्ट्रिंग्स तैयार है। अब नॉर्मल function कैसे बनता है, मैंने आपको सिखाया है, जो बेसिक कोर्स है उसके अंदर ऑलरेडी सिखाया है कि स्ट्रिंग्स कैसे पास होती हैं। It means कि पैरामीटर कैसे पास होता है। पहला पैरामीटर मैंने ले लिया, दूसरा पैरामीटर मेरा क्या होगा, यहाँ पे टू रख रहा हूं मैं, ये देखिए दो पैरामीटर हो गए, और दो के अंदर मैं क्या करूंगा, यहाँ पे रिटर्न लगा दूंगा। अब रिटर्न भी मैं क्या करवाना चाहता हूं, रिटर्न मैं ये दोनों के दोनों स्ट्रिंग्स करवाना चाहता हूं एक साथ। कैसे, देखिए यहां लगाएंगे हम साइन, जो मैंने अभी आपको बैकट्रिक बताया ना, वो लगाएंगे साइन, यहाँ पे डॉलर का साइन लेंगे। Then इसके बाद में सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा, मेरा स्ट्रिंग वन जो मेरा पहला पैरामीटर है वो स्पेस देंगे, then उसके बाद में डॉलर, ओके डॉलर के बाद में अगेन यहाँ पे स्ट्रिंग टू, ये देखिए सेकंड स्ट्रिंग मेरी आ गई। यहाँ पे दो स्ट्रिंग्स है मेरे पास में। अब ये यहाँ पे हमारी का या हमारा यहाँ पे function बन गया। अगर आप सेव करके देखेंगे तो कुछ आउटपुट यहाँ पे अभी नहीं देखने को मिलेगा हम। अब क्या चाहते हो आप कि यहाँ पे एक और हम लेट ले लें, ठीक है, यहाँ पे मेरा फर्स्ट सेकंड हो गया था, इसके बाद में मैं इसको x दे देता हूं, x की वैल्यू बनानी है मेरे को कुछ इस तरीके से, तो मैं यहाँ पे अगेन साइन लगा रहा हूं, देखिए कितनी सारी चीजें चला रहा हूं मैं एक बार में, और यहाँ पे हेलो लिख रहा हूं। हेलो के बाद में अब मेरे को यही function यहाँ पे कॉल करवाना है, तो कैसे करवाएंगे आप, सेम आपको डॉलर का साइन लेना होगा, curly braces, ये नॉर्मल वेरिएबल के लिए भी यही रूल है आपका, ध्यान रखिएगा, और आपका function के लिए भी यही रूल है। ओके, अब मैं यहाँ पे लिखूंगा आपका डेमो, डेमो के बारे में पैराथेंसिस। ओके, अब यहां पे आपको क्या करना है, आपका जो पहला वेरिएबल है, पहला यहां पे हमने जो वेरिएबल रखा था फर्स्ट अंडरस्कोर स्ट्रिंग वन, ठीक है, ये चाहिए होगा हमें यहां पे, ये देखिए पहला आ गया हमारा। अब लगाएंगे हम कॉमा, क्योंकि सेकंड भी चाहिए हमें, तो सेकंड के लिए हमारे पास में सेकंड था, तो सेकंड हम यहां पे कर लेंगे सेकंड टू, ठीक है, ये दो चीज हो गई हमारे पास में यहाँ पे। अब इसके बाद में इस चीज को प्रिंट भी करवाना है हमें, तो देखिए कैसे करवाएंगे। तो प्रिंट करवाने के लिए कंसोल भी हमारे को मिलता है यहाँ पे, और डॉक्यूमेंट राइट भी आप करवा सकते हैं। मैं एक्स ले रहा हूं यहाँ पे, ये चीज हो गई। इसके बाद में डॉक्यूमेंट डॉट राइट में एक्स डाल देंगे आप। करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद आप देखेंगे तो hello welcome back to code for education यहां पे भी दिख रहा है और कंसोल में भी दिख रहा है। अब आप देख रहे हैं कि किस तरीके से चीजें चल रही हैं, कि मैंने यहाँ पे function को कॉल करवाया पहले, इसी में मैंने फंक्शंस में मैंने बताया उसको कि क्या क्या पैरामीटर उसे चाहिए। दो पैरामीटर मेरे को पास करने थे जो कि मेरे पास में यहाँ वेरिएबल में थे। ये तो अभी वो हैं जो स्टैटिक फॉर्म में। अगर मानिए कि कोई वेरिएबल आपके पास में डायनेमिक आ रहा है बैकएंड से ए पी आई के थ्रू, तो ए पी आई का डेटा आप स्टोर करवा सकते हैं किसी भी वेरिएबल में। उस वेरिएबल को अपेंड करना है आपको नेक्स्ट किसी अदर वेरिएबल में, तो वो आप कुछ इस तरीके से अपेंड कर सकते हैं, और उसके आउटपुट को जिस तरीके से फ्रंट एंड पे दिखाना है तो वो आप यहाँ पे इसके थ्रू कर सकते हैं। ओके, तो ये है आपका template string का मेथड गाइस। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ रहा होगा कि कॉन्केनेट कैसे करते थे पहले बिफोर, और उसके बाद में जब इसका ई एस सिक्स का जो फीचर आया आपका template string के अंदर, तो इसको किस तरीके से यूज करना है आपको, मल्टीपल वेरिएबल्स आपको प्रिंट कैसे करवाने हैं वो मैंने बताया आपको। स्पेस भी काउंट करता है, आपको स्पेस के लिए अलग से आप देने की जरूरत नहीं है जैसे कॉन्केनेट में आप करते थे। एंड यहाँ पे उसके बाद में अगर आपको कोई function कॉल कराना है तो function के लिए भी मैंने आपको यहाँ पे ये चीज बता दी है। तो इसकी प्रैक्टिस करें। अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट करके अपने डाउट को पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको क्या पढ़ाने वाला हूं वो एक बार देख लेते हैं गाइस। सो गाइस नेक्स्ट वाले पार्ट में हम देखेंगे आपका जावास्क्रिप्ट के अंदर एरो function को, कि ये भी ई एस सिक्स के अंदर आया आपका एरो function क्या करता है, किस तरीके से यूज करना चाहिए, theory and practical guys. Thanks for watching this video. जब तक के लिए till then bye bye guys.